नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में देखने वाले पे फ्यूचर में एक मल्टीबैगर बन सकता है ऐसे स्टॉक के बारे में। तो कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम है Latent View Analytics Ltd. तो आप लोग बोलेंगे अब तक के रिटर्न तो यहाँ पे 46% के डाउन दिख रहे हैं लिस्टेड के बाद, तो ऐसा क्यों? उसका रीज़न भी ढूंढेंगे क्यों है ऐसा, और आगे जाके फ्यूचर में मल्टीबैगर क्यों बन सकता है वो भी देखेंगे। इसके अलावा जो Latent View के लिए आज का दिन बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट था, कंपनी पेश करने वाली थी क्वार्टर फोर के रिजल्ट। तो क्वार्टर फोर में कंपनी को प्रॉफिट हुआ या फिर लॉस है वो देखेंगे। उसके बाद देखेंगे क्या कंपनी ने डिविडेंड बांटा है कि नहीं, वो भी देखने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में बताना चाहूँगा जो भी स्टॉक है एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो ऐसे स्टॉक में जो भी पैसा लगा रहे खुद का स्टडी करने के बाद पैसा लगा सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा रहेगा जो Latent View जो कंपनी लगातार गिरती जा रही है और शेयरहोल्डर का नुकसान कर रही है। तो अब तक के जो रिटर्न है पिछले एक दो साल के यहाँ पे माइनस फोर्टी सिक्स परसेंट के रिटर्न है। तो जिसने भी यहाँ पे छः सौ रुपये के आसपास खरीदा है और अभी तक लॉस में बैठा है, तो फ्यूचर में क्यों मल्टीबैगर बन सकता है उसका पीछे का रीज़न ढूंढेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए स्टॉक मार्केट में हर एक स्टॉक की चाल अलग-अलग रहते हैं। कुछ स्टॉक यहाँ पे पाँच से दस साल तक चलते नहीं, लेकिन जब चलते तो इतने ज़्यादा रिटर्न देते हैं आप लोग देखते रह जाएंगे। जैसे कि आरती इंडस्ट्री देख सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक स्टॉक चला नहीं था, लेकिन 2016 के बाद कंपनी ने पचास हज़ार परसेंट के रिटर्न दिए पाँच से छः साल के अंदर। तो ऐसा स्टॉक मार्केट में पॉसिबल है, तो आपको इंतज़ार करना पड़ता है। हर एक स्टॉक की चाल अलग-अलग रहते हैं, कुछ स्टॉक दो से तीन, दो तीन साल चलेंगे नहीं, उसके बाद इतना रिटर्न देंगे कि आप लोग यहाँ पे देखते रह जाएंगे। तो यहाँ पे जो कंपनी का बिजनेस क्या है, कंपनी का बिजनेस है फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस है। तो यहाँ पे कंपनी काम करते है बिजनेस एनालिटिक्स या फिर जो डेटा इंजीनियरिंग रहते या फिर जो डेटा साइंस रहते, पूरा डेटा के ऊपर कंपनी खेलते हैं। तो आप लोगों को पता रहेगा डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है आजकल। आने वाले समय में यहाँ पे पूरा जो यहाँ पे काम रहेगा डेटा के ऊपर रहेगा। और यहाँ पे जो इनके जो मेन clients है, यहाँ पे एडोब है, उसके बाद उबेर टेक्नोलॉजी है, सेवन इलेवन है। तो जो फॉर्चून फाइव हंड्रेड कंपनी रहते हैं तो ये इनके क्लाइंट है। तो आने वाले समय में इनकी तरफ से अच्छे अच्छे कॉन्टैक्ट मिल सकते हैं और यहाँ पे Latent View को अच्छा बिजनेस मिल सकता है। ये तो हो गया कंपनी के बिजनेस के बारे में। तो यहाँ पे कंपनी ने जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट पेश किए थे उसमें क्या हुआ देख लेते हैं। तो हम लोग आ गए बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। जो भी आंकड़े आप लोगों को दिख रहे ये पूरे के पूरे आंकड़े मिलियंस में, मतलब बहुत बड़े बड़े आंकड़े। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ पे कॉलम से। जो ये पहला कॉलम है क्वार्टर फोर का रिजल्ट है, मिडल कॉलम है वो है क्वार्टर थ्री का रिजल्ट यानी प्रीवियस क्वार्टर का, और जो लास्ट कॉलम दिख रहा है वो है क्वार्टर फोर का लेकिन प्रीवियस ईयर का 2022 का। तो क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर कंपैरिजन कर लेते हैं। सबसे पहले टोटल इनकम यानी कि कंपनी ने बिजनेस कितना किया मार्केट में, तो इस बार किया है लगभग 1560, लास्ट क्वार्टर में किया है 1670 और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में किया था लगभग 1250। तो आप लोग चेक कर सकते हैं कंपनी का जो यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर जो परफॉर्मेंस है टोटल इनकम थोड़ा बहुत गिर गए, लेकिन ईयर टू ईयर कंपनी का जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा है। तो टोटल इनकम तो बहुत ही अच्छा है, टोटल इनकम देख के नहीं चलेगा, कंपनी के खर्चे यानी कि टोटल एक्सपेंसेस कितने हुए वो देख लेते हैं। जैसे कि टोटल एक्सपेंसेस है इस बार लगभग 1130, लास्ट क्वार्टर में थे लगभग 1050 के आसपास थे और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में थे लगभग 850। तो आप लोग चेक कर सकते हैं कंपनी के क्वार्टर टू क्वार्टर भी खर्चे थोड़े बहुत बढ़ गए, लेकिन ईयर टू ईयर भी यहाँ पे खर्चे बढ़ गए। तो एक खराब साइन है, कंपनी के खर्चे कंट्रोल में रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पैरामीटर है टोटल नेट प्रॉफिट, यानी कि सब कुछ एक्सपेंसेस, गवर्नमेंट को टैक्स, एम्प्लॉय की सैलरी, ट्रांसपोर्ट का खर्चा, सब कुछ एक्सपेंसेस देने के बाद कंपनी के हाथ में कितना प्रॉफिट बच रहा है वो देख लेते हैं। तो टोटल कॉम्प्रेहेंसिव इनकम में आप लोग चेक कर सकते हैं, इस बार हुआ है 320, लास्ट क्वार्टर में था 571 और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था लगभग 391। तो आप लोग चेक कर सकते हैं क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर जो कंपनी का परफॉर्मेंस है ख़राब है। एक ख़राब साइन बोल सकते हैं क्योंकि स्टॉक लगातार सेम गिरता ही जा रहा है और वापस से कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट खराब आ चुके हैं। देखिए कल मार्केट को क्या लगेगा, सबकी राय अलग अलग रहेगी, कुछ लोगों को अच्छे लगेंगे, कुछ लोगों को ख़राब लगेंगे। तो नेक्स्ट सवाल था कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं। तो यहाँ पे इस क्वार्टर में कंपनी ने कोई भी डिविडेंड दिया नहीं, मे भी आने वाले समय में कंपनी डिविडेंड दे सकते हैं, लेकिन इस बार कोई भी डिविडेंड दिया नहीं। ये तो था आज के वीडियो Latent View के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।